हमारे साथ आज मौजूद हैं स्पेशल असिस्टेंट टू पीएम फैसल करीम कुंडी साहब, एक्स डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली भी रहे हैं। आइए आज उनसे मिलते हैं और बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो.
वालेकुम सलाम।
जिस तरह यूथ को हम देखते हैं, Pakistan तहरीक इंसाफ ने एक पूरी यूथ को मोबिलाइज़ किया, सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया और भी दूसरे टूल्स हैं, लेकिन उन्होंने अपना फोकस यूथ के ऊपर रखा। तो आप क्या समझते हैं कि बिलावल साहब अभी इस पर नहीं आए हैं और इसके साथ साथ जो पुराना जो वर्कर है, जिसे पीपल्स पार्टी का जियाला बोलते हैं, कि वहाँ तक उनकी अप्रोच अभी उनको उन्होंने उस तरीके से ऑन बोर्ड नहीं लिया, क्या आप दुरुस्त समझते हैं कि ऐसा है?
बिलावल साहब की इंटरेक्शन जो है वो मुख्तलिफ़ फोरम्स पे अपने पार्टी के वर्करों के साथ, Pakistan के लोगों के साथ हुई, जलसे की सूरत में हुई, टीवी प्रोग्राम्स की सूरत में हुई। लेकिन अब जब से वो फॉरेन मिनिस्टर बने हैं तो ज़रा इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इंटरनेशनल भी इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ी है। और आप देखते हैं कि इस कम अरसे में उन्होंने जो काम किया Pakistan के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए, वो भी सबके सामने है। जिस तरीके से Pakistan का मुकदमा बाहर दुनिया में लड़ा, जैसी वो उन्होंने हल्फ लिया, उन्होंने यूएस का विज़िट भी उनका आया था, उसके बाद वो सऊदी अरेबिया भी गए, ईरान भी गए, चाइना भी गए, तो बहुत से ऐसे इशू ममालिक। अभी रिसेंटली आप देखें कि यूएन का एक बड़ा कामयाब विज़िट उनका जारी है, अभी वो यूएस में अपनी बाकी बायलैटरल मीटिंग्स में मसरूफ़ हैं। तो एक मैं समझता हूँ कि एक टच जो है वो उसके साथ इंटरेक्शन जो है वो यूथ के साथ बिल्कुल चल रहा है, क्योंकि अगर आप टीवी नहीं देखते, आपके पास सोशल मीडिया है, बाकी ज़रा हैं जिससे आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से उन्होंने Pakistan का केस लड़ा, जिस तरीके से उन्होंने बाकी केस लड़ा, जिस तरह मतलब देखें एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि जब वो गए बाहर गए और उनके ऊपर जब क्वेश्चन किया गया रशिया की विज़िट के हवाले से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के, तो उसने ओन किया उस पर। हमारे जो मसाइल हैं, पॉलिटिकल मसाइल हैं, हमें Pakistan में बैठ के उस मसाइल की जंग लड़नी है। हमने यूएसए में जाके, हमें चाइना में जाके वहाँ पर तकरीर नहीं करनी कि मैं ये कर दूँगा या वो कर दूँगा, जैसे माजी में अनफॉर्चुनेटली प्राइम मिनिस्टर करते रहे और वो गैर ज़िम्मेवाराना प्राइम मिनिस्टर थे और एक फॉरेन मिनिस्टर ने सब कुछ उसको ऑन किया। फिर अब रिसेंटली भी अगर आप देखें कि मुख्तलिफ़ फोरम्स पे यूएन में और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे अभी जब वाइंडिंग अप प्रेस कॉन्फ्रेंस तकरीबन थी, उस पर जो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो मतलब है कि उन्होंने कभी भी एज ए पार्टी चेयरमैन नहीं की, बल्कि एज ए फॉरेन मिनिस्टर की।
इमरान खान साहब की बात करते हैं, उनकी सियासत को आप किस तनाजुर में देखते हैं?
इमरान साहब ने पॉलिटिक्स नहीं की है, फील्ड पॉलिटिक्स नहीं की है, उनको पता नहीं है कि कैसे जो है वो पॉलिटिक्स होती है या पॉलिटिक्स की रिवायात क्या हैं या रिवाजात क्या हैं, चीज़ें हैं, वो चीज़ नहीं है।
वो हमेशा हर जलसे में कहते हैं कि अगले जलसे में जो है मैं आप लोगों को लॉन्ग मार्च की तारीख़ दूँगा। और ये तकरीबन कोई दस जलसे उन्होंने कर लें जिसमें वो लॉन्ग मार्च की तारीख़ देने जा रहे हैं और अब तक उनसे तारीख़ फ़िक्स नहीं हो रही। दूसरी बात यह है कि हमेशा जब हमें भी पीटीआई के कुछ लोग कहते हैं कि जब हमारे लीडर स्टेज पे जब तकरीर खड़े करने के लिए खड़े होते हैं तो हम भी पीछे जो है सूरत यासीन पढ़ रहे होते हैं कि अब क्या बोलेगा, अब क्या बोलेगा। और हमेशा उनकी जो है वो ज़बान जो है फिसल फिसल जाती है और मैं नहीं समझता कि फिसल जाती है, वो जानबूझ के ये काम करते हैं, कोई फिसलना नहीं होता।
गैर मुतवक्को एक हम्म।
और फिर उसके बाद जो है उसकी तशरीह जो है पीटीआई के तर्जुमान करते हैं कि हमारे लीडर की जो बात इस, इससे मुराद ये है।
इससे मुराद ये ये थी।
लेकिन जिस तरीके से उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, जिस तरीके से उन्होंने जुडिशरी के ख़िलाफ़, जिस तरीके से उन्होंने, ठीक है पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़ तो हम लगे रहेंगे, लेकिन इदारों के ख़िलाफ़, हमारी कौमी सलामती के ख़िलाफ़ जो बातें की, तो अगर ये किसी पीपल्स पार्टी के लीडर ने किया होता या कोई सिंध के लीडर होता तो अब तक पता नहीं वो क्या कुछ भुगत चुका होता। लेकिन क्योंकि खुशकिस्मती से उनका ताल्लुक़ पंजाब से है तो उनको थोड़ा मेरे ख़्याल में फ्री हैंड मिला हुआ है कि आप जो कुछ भी इदारों के ख़िलाफ़ बोलें, जो कि मैं नहीं समझता कि होना चाहिए, आप जजों के ख़िलाफ़ बोलें, जिसके ख़िलाफ़ भी बोलें, आपको इजाज़त है। लेकिन ये चीज़ मैं समझता हूँ कि नहीं होना चाहिए, अपनी इज़्ज़त अगला ख़ुद करवाता है। अब ये बहाना ढूंढ रहे हैं आ, अपना जो है कि किस तरीके से हमें वापस असम्बली में लाया जाए, क्योंकि अभी उनको पता चल गया कि हमारे जो डायलॉग्स हैं सुल्तान राही वाले वो भी नहीं चलने वाले, ना इलेक्शन होना है ना कुछ है, और हमें अब दोबारा पार्लियामेंट में जाना चाहिए। तो वो बहाना ढूंढ रहे हैं किस तरीके से हमें जो है वो असम्बली में आना चाहिए।
सिंध में और अंदरून सिंध, लड़काना, जैकबाबाद और इस तरह के दही इलाके, वहाँ की सूरत हाल तो बहुत ही मिज़रेबल है। तो आ, क्या आ, मसाइल कहाँ रहे हैं कि ग्रास रूट लेवल पे इमदाद नहीं पहुँच पा रही, मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं पहुँच पा रही, बहुत सी हामिला ख़वातीन हैं जो हज़ारों की तादाद में उनके जो है वो सफ़रिंग उनका जो है वो शामिल हाल है। तो इस सूरत हाल में अभी तक हम देख रहे हैं एक महीना गुजर गया है सैलाब को आए हुए, लेकिन सूरत हाल वर्स्ट है और अब तो सांपों से भी उनका शिकार होने लग गए हैं।
सिंध का प्रॉब्लम ये है कि सिंध का पानी उस वक्त तक नहीं निकल जब तक ये पानी समंदर में नहीं जाता। तो सिंध को फ्लैश फ्लड ने भी और सिंध को जो है वो दरिया ने भी जो है वो नुकसान दिया है, लेकिन जब तक ये पानी समंदर में नहीं जाता उस वक्त तक आप वहाँ पर कुछ नहीं कर सकते। यही सबसे बड़ा नेगेटिव प्रॉब्लम जो है वो सिंध का है, क्योंकि वो ज़मीन खुश्क नहीं हो सकती जब तक पानी आ, रास्ता नहीं होता, सिंध सिंध जो है वो समंदर में नहीं जाता, उस वक्त तक ये प्रॉब्लम चलती रहेंगी।
रास्ता नहीं बनाता, वहाँ से निकलता नहीं, समुद्र की तरफ नहीं जाता।
और हमारी पूरी कोशिश है कि जल्द अज़ जल्द ये पानी जो है वो समंदर में चला जाए, ताकि जो लोग जो हैं दोबारा आबादी की तरफ रवाना हो जाएँ, ताकि दोबारा घर बनाना शुरू कर दें, चीज़ें जो भी उनके वसाइल में है। हुकूमत कोऑर्डिनेशन करनी चाहिए। एक तो ये है कि जो भी जितना खर्च करना चाहे, इमरान करना चाहे, मैं करना चाहूँ, जो भी करना चाहे, हुकूमत को चाहिए कि उसका जो है वो ट्रैक रिकॉर्ड रखें, उसकी एक ऑडिट रिपोर्ट होनी चाहिए। साथ साथ जो है मैं समझता हूँ कि एन डी एम ए की भी होनी चाहिए कि एन डी एम ए कितने टेंट्स दे रहे हैं, जो चीज़ें दे रहे हैं, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, उसका भी जो है वो कम अज़ कम रिकॉर्ड होना चाहिए कि वो इस वक्त क्या कर रहे हैं और किस लेवल तक जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं।
बात यह है कि अभी जो जानें बच गई हैं उनके सर्वाइवल का मसला है।
उसके लिए इमीडिएटली जो है सूबाई हुकूमत अपने टास्क फोर्स को क्यों तश्कील नहीं दे रही है कि वो उनको जो बीमारियां अटैक कर रही हैं, उनके जो हालात ख़राब हैं, मेडिकली जो उनको एक एमरजेंसी सिचुएशन है कि उनको जानें बचानी है।
देखिए, बिल्कुल करना चाहिए और सूबाई हुकूमत का अगर ये खुशफहमी है जो कि मैं नहीं समझता कि होना चाहिए कि वो चाहते हैं कि यार कोई ऐसी सिचुएशन पेश आ जाए जिसमें फेडरल में ये चीज़ें लूज़ करना शुरू कर दें। ये जो है ये इस पर आप पॉलिटिक्स ना करें कम अज़ कम। फ्लड के पानी पे, सैलाब पे और यहाँ पर जो लोग मर रहे हैं या मवेशी मर रहे हैं उनके जो है जज्बात के साथ आप खेल कर जो है पॉलिटिक्स नहीं कर सकते हैं। और ये कहते हैं पी टी I वाले कि नहीं हमें तो इलेक्शन की तारीख़ दें, आज दें, तो वो तो हो नहीं सकती। अक्टूबर दो हज़ार तेईस में इलेक्शन होना है, लेकिन हम उनको ये कहेंगे कम अज़ कम ये जो इलाके के लोग हैं जो कि जहाँ पर सैलाब है, उन्होंने कभी पीपल्स पार्टी को वोट किया, कभी नून को वोट किया, कभी जो है पी टी I को वोट किया, कभी और जमात को वोट किया। तो ये वोट जो है वो ट्रेंड चेंज होता रहता है, लेकिन आप आएँ और जो है आ, आ, इस चीज़ को जो है हमें सपोर्ट करना चाहिए लोगों को, मतलब है कि बहुत मुश्किल हैं इस वक्त। तो इस चीज़ पे जो है वो हम देख रहे हैं कि इस पे जो है आ, चाहिए तो ये था चाहिए तो ये था कि हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक पेज पर रहकर इन लोगों को सपोर्ट करते हैं।
नो डाउट कि बहुत चैलेंजिंग है, बहुत बड़ा टास्क। जी जी।
लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं कि अगर इलेक्शन की तारीख में बात होगी तो मैं आऊँगा और इश्यूज़ पे मैं नहीं आऊँगा। अगर Pakistan की आवाम अगर मर रही है खुदा न खास्ता बेसरो सामानी की हालत में कुछ भी नहीं है, उस पर मैं नहीं आऊँगा, लेकिन जो है मैं जो है इलेक्शन डेट के लिए
इस सूरत हाल में इलेक्शंस की भी बहुत ही क्वेश्चनेबल हो गया, इलेक्शंस के कंडक्ट भी 2023 में ख़ासकर कि जब एक तिहाई मुल्क जो है वो सैलाब के पानी में डूबा पड़ा है,
देखें, मैं नहीं समझता कि इलेक्शन इतनी जल्दी हो सकता है।
इतनी जल्दी मुमकिन नज़र नहीं आता,
नहीं देखें, आप जाएँ तो सही नलके में लोग क्या करते हैं आपके साथ। लोगों के पास खाने को कुछ नहीं है, पीने को साफ़ पानी नहीं है, कुछ नहीं है, और आप उधर जाएंगे कि मुझे वोट दो, कैसे आपको वोट देंगे?
खाने को कुछ नहीं है।
लिहाजा जो है ये चीज़ें जो है कहना बहुत आसान है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि इतनी जल्दी इलेक्शन सिंध में जो है वो उस पर हो सकता है। हाँ, एक सीट उनकी है जो कि कराची वाली है, उस पर अगर वो इलेक्शन लड़ना चाहें तो लड़ सकते हैं। बाकी जो है बड़ा प्रॉब्लमेटिक है, अब देखते हैं कि उसको किस तरीके से हैंडल किया जाता है।
जी व्यूअर्स, आप देख रहे थे फैसल करीम कुंडी साहब जो कि वीडियो न्यूज़ सर्विस के एक्सक्लूसिव सेगमेंट में हमारे साथ थे। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे किसी और अच्छे नए गेस्ट के साथ। इजाज़त चाहते हैं, खुदा हाफ़िज़।